Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे सुपर डिलीशियस और सुपर फ्लफी से donuts. donuts जो हैं किसको नहीं पसंद, बच्चे बड़े सब इसको बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं। जब आप इसको एक बार घर में ट्राई करेंगे तो मुझे यकीन है जो आप बेकरी से रबड़ की तरह वाले donuts लेते हैं आप उनको दोबारा कभी नहीं लेंगे। बहुत ज़्यादा soft और बहुत ज़्यादा डिलीशियस से मुंह में घुल जाने वाले ये donuts जो हैं किस तरह से बनते हैं, तो टाइम को ज़ाया किए बगैर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है donuts बनाने के लिए हमने डो तैयार करनी है और ये यकीनन आप सबको पता होगा कि अच्छा डोनट जो है वो अच्छी डो से ही बनता है। जितनी डो ज़्यादा अच्छी होगी donuts उतने ज़्यादा अच्छे बनेंगे। एक बाउल में लेना है दो कप मैदा, half tablespoon instant yeast, half teaspoon नमक, दो टेबलस्पून पाउडर्ड चीनी, अंडे की जर्दी, एक अदद अंडा लिया था उसकी जर्दी वाला हिस्सा लिया है, सफ़ेदी वाला हिस्सा नहीं डालना इसमें। आधा कप नीम गर्म दूध, half teaspoon vanilla essence. चीज़ों का जो रेशो है वो आपने ध्यान से नोट डाउन करना है, इसमें कोई चीज़ भी आपने कम या ज़्यादा नहीं करनी। इसी रेशो के साथ आपने ये डो जो है तैयार करनी है। अब ये जो डो है मैं इसको डो मेकर से बना रही हूँ, तो आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना। आपने हाथों से ही, जैसे आप लोग चपाती बनाने के लिए डो तैयार करते हैं, आपने वैसे ही इस डो को तैयार करना है। अब इसमें मैं डालूंगी एक टेबलस्पून दूध मज़ीद डालना है इसमें, और साथ ही दो टेबलस्पून बटर। बटर को अच्छी तरह से डो में हमने गूंद लेना है। थोड़ा सा लेजीपन की वजह से मैं डो जो है डो मेकर से बना रही हूँ, आप लोग हाथों से ही बना लीजिएगा। तो बस डो हमारी बहुत ही परफेक्ट किस्म की बन चुकी है। बहुत अच्छा सा आपने इसको गूंदना है। मैंने डो मेकर से जिस तरह से बहुत ज़्यादा soft डो जो है तैयार की है, आपने हाथों से ही इतनी soft डो आपने बनानी है। बहुत ज़्यादा नरम है ये। आट-, आटा जो है अच्छी तरह से हमने तैयार कर लिया है और अब इसको हमने कवर करना है। कवर करके हमने इसको छोड़ देना है एक घंटे के लिए, ताकि जो डो है हमारी वो यीस्ट की वजह से राइज हो जाए। वैसे ही गर्मी है तो गर्मी में इसको एक घंटा ही देना है आपने। एक घंटा हो चुका है, डो हमारी राइज हो चुकी है। हल्का सा पंच करना है इसको, पंच करके ये जो डो है हमने इसको बाहर निकाल लेना है बाउल से।
अब जिसके ऊपर डो रखना है उसके ऊपर हल्का सा खुश्क मैदा डस्ट कर देना है ताकि डो जो है वो नीचे चिपके नहीं। अब ये जो डो है इसको पहले मैं दो हिस्सों में करूँगी, एक हिस्से से पहले donuts बना लेंगे। अब इसको छोटे पीसेस में कट कर लेना है और फिर इनकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लेनी है। ये तरीका जो है ये उन लोगों के लिए है जिनके पास donut cutter नहीं है। अब चार मैंने हिस्से किए हैं, जो आधी डो थी और जो बाकी आधी डो थी उससे भी चार ही किए हैं मैंने। इस तरह से छोटी बॉल बनानी है। बस ये ध्यान रहे आपकी सारी बॉल्स एक जैसी होनी चाहिए। दूसरी बॉल बना लेनी है, इसी तरह से बाकी भी सारी बॉल्स बना के रखनी है। सारी बॉल्स बन गई हैं। अब यहाँ पे इनको कवर करना है। कवर करके दोबारा से इसको आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। आधा घंटा हो चुका है, हमारी बॉल्स जो हैं वो थोड़ी-थोड़ी राइज हो गई हैं। अब हाथों की मदद से हमने ये जो हमारी बॉल्स है इनको हल्का-हल्का फ्लैट करना है। बहुत ज़्यादा फ्लैट नहीं कर देना आपने, हल्का-हल्का फ्लैट करना है। फ्लैट करने के बाद इस तरह से किसी भी आपने जार का ढक्कन लेना है, बिल्कुल छोटे साइज़ का, और उसकी मदद से दरमियान वाला जो हिस्सा है हमने इसको कट करना है और एक प्रॉपर डोनट की शेप देनी है। तो बस एक हमारा जो डोनट है शेप के साथ वो तैयार है। अब दोबारा से आपको मैं चेक करवा देती हूँ कि दूसरा डोनट हम किस तरह से शेप देंगे। अच्छा, सपोज़ आपके पास ढक्कन नहीं है तो तब आपने दरमियान वाला होल कैसे करना है। जो हमने बॉल बनाई है उसके दरमियान में से ही आपने फिंगर को गुजार के इस तरह से करना है कि जो दरमियान वाला होल है वो क्रिएट हो जाए। है ना, बहुत ही आसान सा तरीका। तो बस अपनी मर्ज़ी का होल बनाएं और ये हमारा एक डोनट बग़ैर किसी तरह की कटर के आपके सामने। अब यहाँ पे मैंने बटर पेपर लिए हैं, इनको छोटे पीसेस में कट कर लिया है और वो एक एक करके ट्रे में रखने हैं और जो हमने डोनट की शेप दी है इनको ट्रे में रखना है। और अब इनको कवर करना है। कवर करके दोबारा से हमने इनको छोड़ देना है 20 मिनट के लिए ताकि जो डोनट है वो प्रॉपर तरीके से राइज हो जाएं। 20 मिनट हो चुके हैं, डोनट हमारे सारे बहुत अच्छी तरह से राइज हो चुके हैं। अब अगला स्टेप इनको फ्राई करने का है। फ्राई करने के लिए ऑयल जो है एक पैन में मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पे हल्का सा गर्म किया है। ये ध्यान रहे ऑयल जो है आपका ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए क्योंकि हमारे डोनट बहुत ज़्यादा soft हैं, ये ना हो कि वो जाते साथ ही जल जाएं। अब एक एक करके जो हमारा डोनट है हमने इसमें शामिल करना है। ऑयल के बबल से ही आपको अंदाज़ा होगा कि ऑयल कितना गर्म है। बिल्कुल स्लाइटली सा ये गर्म है। फ्लेम जो है यहाँ पे आपने लो मीडियम रखना है। जितने डोनट एडजस्ट होंगे हम उतने डोनट इधर शामिल करेंगे। अब आपके सामने ऑयल में थोड़ी-थोड़ी बबल्स जो हैं बनना शुरू हो गई हैं। डोनट की एक साइड को आपने एक मिनट के लिए पकाना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं पकाना। 55 से 60 सेकंड लगेंगे एक साइड को। सेकंड हो चुके हैं, हम साइड्स को फ़ौरन से टर्न करेंगे और हमारे डोनट बहुत अच्छे से गोल्डन हो चुके हैं।
सारे donuts हमने इनकी साइड चेंज की हैं और दूसरी साइड को भी एक मिनट के लिए फ्राई करना है ताकि donuts जो है अंदर तक बहुत अच्छी तरह से पक जाएं। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़ेदार से हमारे ये donuts जो हैं तैयार हैं। अब एक एक करके सारे donuts हमने बाहर निकालने हैं। बहुत ज़्यादा soft, बहुत ज़्यादा fluffy से हमारे ये donuts जो हैं तैयार हैं। एक डोनट मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कितने ज़्यादा ये soft बने हैं। मुंह में घुल जाने वाले ये डोनट आपके सामने, मेरे तोड़ने से ही आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि डोनट जो है कितना fluffy है, कितना मॉइस्ट है। अब अगला स्टेप इनकी कोटिंग का है। आप लोग चाहें तो इनको एज इट इज़ सर्व करें। यहाँ पे थोड़ी सी कोटिंग मैं आपको बता देती हूँ। एक तो हमने पाउडर चीनी ली है, एक डोनट चीनी से कोट करके मैं आपको चेक करवाती हूँ। ये ड्राई चीनी ही ऊपर मैंने हल्की हल्की लगाई है। अगर आप लोग चाहें तो चीनी का ग्लेज, शुगर ग्लेज जिसको हम कहते हैं, वो भी तैयार कर सकते हैं। तो बस एक डोनट हमने पाउडर चीनी से कोट कर लिया है। दूसरा डोनट मेल्टेड चॉकलेट से कोट करेंगे। सिंपल मिल्क चॉकलेट मैंने ली थी और उसको मेल्ट कर लिया था। चॉकलेट को हमने माइक्रोवेव में मेल्ट किया है। इस तरह से कोट करना है चॉकलेट और इसके ऊपर मैं डालूंगी हल्के से स्प्रिंकल। आप लोग इसके ऊपर ड्राई नट्स डाल सकते हैं, आप इसके ऊपर कोकोनट पाउडर डाल सकते हैं, जो आपकी मर्ज़ी, आप जिस तरह की डेकोरेशन चाहते हैं इसको वैसे डेकोरेट करें। मैं मोस्टली घर में ये काम जो है ये बच्चों से करवा लेती हूँ, बच्चे बहुत ज़्यादा खुश भी हो जाते हैं। और एक डोनट जो है यहाँ पे मैं अपनी बेटी से डेकोरेट करवाऊँगी क्योंकि ये फेवरेट भी बहुत ज़्यादा इसी की हैं।
हेलो, आज मैं donutrecipe दिखाऊंगी। उठाया, मैं स्प्रिंकल्स डालूंगी अब। हम्म, मेरे को डोनट पसंद है। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।
तो यहाँ पे वीडियो का इख्तिताम करते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कर दें। दुआओं में याद रखें। Thank you.